नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर Anshika green gardening में। सो गाइज़, आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे पौधे की जानकारी जो दोस्तों आपने कभी नहीं लगाया होगा। दोस्तों ये हमारे हाथ में इलायची के कुछ बीज लगे हुए हैं। तो दोस्तों हमें ये इनमें से बीज निकालने हैं, इलायची के दाने हैं, इनमें से बीज निकालने हैं। दोस्तों वो बीज जो हमारा पौधा जल्द से जल्द ग्रोथ कर सके। दोस्तों हमें इलायची का, का पौधा लगाना है तो हमें ये सीधी इलायची इसी तरीके से नहीं लगानी होती है दोस्तों। तो हम इसे सबसे पहले इसमें से इलायची निकाल लेंगे। जो इलायची के जो दाने होते हैं वही हमारी जो सीड्स हैं दोस्तों, उस सीड्स को हमें ज़्यादा ग्रोथेबल करना है या पौधा जल्द से जल्द नॉर्मल स्टेज पे पहुंचाना है तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अगर ग्रोथेबल करना चाहते हो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपने जैसे कि लगाया हुआ है पौधा, आपका पौधा ग्रोथ नहीं कर पा रहा है तो दोस्तों हमारी इस वीडियो को अवश्य देखें और किस प्रकार से ये आपको ये पौधा लगाना है। तो दोस्तों हमने ये सीड्स निकाल लिए हैं। तो दोस्तों आपको भी इसी प्रकार से इलायची की सीड्स निकाल लेनी है। दोस्तों आपको मैं दिखा दूं सबसे पहले कि हमारी जो सीड्स हैं हमें हल्की फुल्की सीड्स नहीं लेनी है, मोटे दानेदार लेनी है। जिससे क्या है, हमारा अगर हल्की फुल्की लोगे तो हमारा पौधा ज़मीन में लगाते ही आपका पौधा कभी निकल ही नहीं पाएगा ज़मीन के अंदर से। तो दोस्तों हमारे ये जो सीड्स हैं काफ़ी मोटी हैं और इसे हमें ज़्यादा ग्रोथेबल करना है तो सबसे पहले हम फटा हुआ दूध ले ले लेंगे। दोस्तों अगर ज़रूरी नहीं है आप छाछ भी ले सकते हो। दोस्तों हमें इसमें कोई ज़्यादा छाछ लेने की ज़रूरत नहीं है, हमने तो ये फटा हुआ दूध ले लिया है। दोस्तों आपको भी यही फटा दूध लेना है। तो दोस्तों फटा दूध हमें कितना लेना है, नॉर्मली आप देख सकते हो तीन से चार चम्मच। दोस्तों उसी तीन से चार चम्मच हमने जो दूध लिया है उसमें हमें ये इलायची की जो सीड्स हैं उसमें डाल देनी है। इसमें डाल देने के बाद में हमारा जो इलायची का पौधा है काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल और ग्रोथिंग करने लगेगा। दोस्तों इसे हम जैसे सीड्स को हम लगाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बहुत जल्दी हमारा पौधा निकल आता है ज़मीन के अंदर से। तो दोस्तों आप सबसे पहले हम इसे गलाने के लिए रख देते हैं। तो हमने ये फटे हुए दूध में इसे गलाने के लिए रख दिया है। तो इसे दोस्तों हमें ये डुबाने हैं, ये जो सीड्स हैं हमारी बाहर निकली हुई हैं तो हमें ये डुबानी है। ऐसा नहीं कि आपको ऐसे ही छोड़ देना है, डुबा के इसे हमें दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। दोस्तों दो घंटे के बाद में हमारी सीड्स कुछ इससे भी ज़्यादा और नॉर्मल तरीके से सॉफ्ट हो जाएंगी और काफ़ी ज़्यादा इसकी परत जो है फूल जाएगी। तो दोस्तों आपको मैं दिखा दूँगा, दिख रही है जो हमारी ये सीड्स काफ़ी मोटी हो चुकी हैं।
और यही सीड्स हमें कैसे लगानी है मिट्टी में और किस प्रकार से लगानी है दोस्तों, आपको मैं दिखा दूं। तो दोस्तों सबसे पहले हम छोटा सा कोई अगर आप पॉट में लगाना चाहते हो या दोस्तों अगर खेती में लगाना चाहते हो तो किस प्रकार से, इसी प्रकार से आपको लगाना है। दोस्तों इसमें हमें कैसे लगाना है, सबसे पहले हमें मिट्टी को सॉफ्ट कर लेना है और मिट्टी हमारी गीली होनी चाहिए, ना कि सूखी, और हमें इसमें पानी नहीं देना है। दोस्तों इसी मिट्टी में हम इसे जो सीड्स हैं वो सीड्स हम इसमें लगाएंगे और लगाने के बाद में इसे कुछ दिनों के लिए छोड़ देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अब हम सीड्स दिखा देते हैं। हमें ये सीड्स देखो कैसे फूल गई, एक एक सीड्स को दिखा देते हैं, काफ़ी ज़्यादा फूल गई हैं और इसे हमें एक एक करके इनमें लगाना है जगह जगहों पर। दोस्तों जहाँ दो दो चार चार गिर गिरी हुई हैं उन्हें अलग अलग करके बारीकी से थोड़ी सी दूरी पे लगाना है। दोस्तों अगर पॉट आपका काफ़ी ज़्यादा बड़ा है तो हमारा तो ये छोटा सा पॉट है, अगर आपका बड़ा पॉट है या कोई गमला है तो आप में दूरी पर लगाना होगा। तो दोस्तों सिंपली हमने ये इसमें डाल दिया है और इसे हमें थोड़ा सा हल्के हाथों से ये जो सीड्स हैं हमें ये मिट्टी में दबानी है। दोस्तों ना ही इसके ऊपर मिट्टी कोई डालनी है और सीड्स को हमें दबाना है। तो किस प्रकार से हमें ये सीड्स दबानी है तो अभी हम दिखा देते हैं। आप देख सकते हो दोस्तों इस प्रकार से आपको ये सीड्स दबानी है जो हमने डाल दी हैं। इसमें डाल देने के बाद में हमें कुछ ज़्यादा अंदर नहीं डालनी है जिससे हमारा पौधा निकलने में दिक्कत हो। तो दोस्तों ये हमारा पौधा बड़ा बड़ी ही आसानी से निकल आएगा। आठ दिन के अंदर हम इसका रिज़ल्ट अगली वीडियो के साथ आपको बताएंगे। तो दोस्तों ये तो थी हमारी ये सीड्स लगाने का तरीका कि किस प्रकार से हमें ये सीड्स लगानी होती हैं। तो दोस्तों अब ये जो हमारा जो फटा हुआ दूध था उसे भी हम इसी में डाल देते हैं। पानी हमें इसमें बिल्कुल ही नहीं डालना है। पानी हमें आठ दिन के बाद में जब हमारा पौधा नॉर्मल हल्का सा निकल आए जब हमें इसमें पानी देना है। तो दोस्तों हम अगली वीडियो में आपको इसमें वो भी चीज़ दिखाएंगे किस प्रकार से हमें इलायची के पौधा कैसे ग्रोथेबल करना है, कैसे जल्द से जल्द इस पर इलायची का पौधा उग सकता है। तो धन्यवाद दोस्तों, अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे इलायची के पौधे के साथ।